नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत। मित्रों, जिस दिन इस राष्ट्रीय प्रतीक का उद्घाटन हुआ था, उसी दिन मैंने एक न्यूज़ बताई थी, लेकिन आज मैं आपको इस राष्ट्रीय प्रतीक का इतिहास और अर्थ बताऊंगा, तो वीडियो को आखिर तक देखिए। भारत के नए संसद भवन पर हमारे देश के राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में पहचाने जाने वाले अशोक स्तंभ की विशाल चार सिंह सिर वाली मूर्ति की प्रतिकृति का अनावरण किया गया। तब से सोशल मीडिया पर मूल चार सिंह स्तंभों और नए बने शेरों के बीच तुलना शुरू हो गई है। नए अशोक स्तंभ की मूर्ति पर चार शेर आक्रामक दिखते हैं, जबकि मूल स्तंभ शेर की मूर्ति पर चार शेर शांत, संयमित और सुशोभित दिखते हैं। वास्तव में इस चार शेर की मूर्ति का इतिहास और अर्थ क्या है? सम्राट अशोक ने अपने कार्यकाल के दौरान देश भर में चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों का निर्माण किया। साथ ही देश के विभिन्न हिस्सों में गुफाओं, विहारों, स्तंभों और नक्काशीदार शिलालेखों के साथ साथ अपनी प्रजा को उनके आदेशों का पालन करने के लिए सूचित किया गया था। इसका प्रमाण यह है कि अशोक का उल्लेख करने वाले अनेक अभिलेख आज भी भारत के कोने-कोने में पाए जाते हैं। इसलिए सम्राट अशोक के बारे में उपलब्ध ऐतिहासिक जानकारी प्राचीन भारत की किसी भी अन्य ऐतिहासिक आकृति से अधिक है। आप अभी जो अशोक स्तंभ देख रहे हो वो सारनाथ में मिला था। उत्तर प्रदेश बनारस यानी वाराणसी के पास सारनाथ यानी धमेक स्तूप है। वहाँ सारनाथ में अशोक का एक स्तंभ भी है। इस स्तंभ की खोज 1904 से 5 के दौरान की गई थी। सारनाथ स्तंभ तुर्की इस्लामी आक्रमण के दौरान टूट गया था। वर्तमान में यह जमीन से सैंतीस फीट की दूरी पर टूटी हुई अवस्था में है। इस स्तंभ पर लिखे गए चार पंक्तियां मिट गए हैं। उस पर दिखाई देने वाले सिंहमुखी स्तंभ का शीर्ष भी टूटकर नीचे गिर गया है। एफसी पुरातत्व विभाग के माध्यम से खुदाई करते समय ओर्टेल ने सबसे पहले टूटे हुए स्तंभ को देखा और टूटे हुए हिस्से का पता लगाने में कामयाब रहे। सारनाथ का स्तंभ शिखर कलात्मक दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ है। सारनाथ में स्तंभ का शीर्ष एक उल्टे कमल के आकार का है। स्तंभ में एक गोलाकार कटआउट है और इसकी चारों भुजाओं को शेरों, हाथियों, घोड़ों और बैलों की मूर्तियों से उकेरा गया है। दोनों जानवरों के बीच चारों दिशाओं में चार धम्म चक्र उकेरे गए हैं। इस चेहरेबंद स्तंभ पर दो मीटर से अधिक ऊंचे चार सिंहों की विशाल स्तंभ मूर्तियां हैं। यह स्तंभ मूर्ति बहुत ही सुंदर है। इस मूर्ति में चार शेर एक दूसरे के विरुद्ध दिशाओं में खड़े हैं, लेकिन एक दूसरे से चिपके हुए हैं और चार दिशाओं में देख रहे हैं। इन चारों शेरों को एक ही ठोस पत्थर से तराशा गया है। शेरों के चेहरे और पंजे पर शारीरिक रूप से विस्तृत नक्काशी इतनी अद्भुत है कि मूर्तिकला जीवंत लगती है। आखिर क्या है इस स्तंभ का अर्थ? प्राचीन भारत की मूर्तिकला को बाद के समय में ग्रीक और फारसी शैलियों से प्रभावित देखा गया है। इस प्रकार की प्राचीन शेर की मूर्तियां यूरोप और एशिया में पाई जाती है। शेर को जानवरों का राजा माना जाता है। इसका उपयोग राजा के प्रतीक के रूप में भी किया जाता है। आक्रामकता, बहादुरी, धैर्य के गुणों के साथ साथ इसे ज्ञान, संयम और दया का प्रतीक भी माना जाता है। इस स्तंभ पर शेर, हाथी, घोड़ा और बैल है। बौद्धों के लिए हाथी पवित्र है। सफेद हाथी को बुद्ध का प्रतीक माना जाता है। घोड़ा शक्ति, गति, भारदस्त, कुलीनता, शक्ति और स्वतंत्रता का प्रतीक है। बैल ईमानदारी और कड़ी मेहनत का प्रतीक है। सम्राट अशोक की मूर्ति में पाए गए चक्रों को धर्म चक्र या धम्म चक्र कहा जाता है। सारनाथ के इस अशोक चक्र में चौबीस आरे है। सातवीं शताब्दी के चीनी यात्री युआन स्वांग ने भी मृगदय यानी सारनाथ के पास एक स्तूप के सामने एक सत्तर फीट लंबा स्तंभ देखने की नोंद अपने प्रवास वृत्तांत में लिखी है। सारनाथ में अशोक स्तंभ दुनिया की बेहतरीन मूर्तियों में से एक है, ऐसा विशेषज्ञ कहते हैं। आज़ादी के बाद 1950 ईस्वी में भारत सरकार ने सम्राट अशोक के सारनाथ स्तंभ के शीर्ष पर स्थित इस अद्भुत मूर्ति को इसके सहिष्णु और शांतिवादी आदर्शों और समृद्ध सहजीवन के प्रतीक के रूप में नामित किया था और इसे राष्ट्रीय चिन्ह का सम्मान दिया गया।